आप सभी को मेरा पनाम हर्बल रेमिडीज और नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है में तरो आज एक औरनामेंटल प्लांट की बात करेंगे यह जो सुन्दर औरनामेंटल प्लांट है यह हाईली मेडिशनल प्लांट भी है और यह बुरून फैल्सिया पॉसी फ्लोरा के सा जाता है और सोलनीशी का यह मेंबर है परपल वाइट फ्लावर्स आप इसके देख रहे हैं इसके पत्र इसके फूल और इसकी जो रूट होती है औस दिये गुणों के लिए उप्योग में आती है पैरी नियल शरब है यह और इसको औस दिये गुणों में उप्योग जो एंटीडोट का कारे करता है स्नेक बाइट के अगेंस्ट एंटीडोट का यह कारे करता है उस रूट को हम एक्स्टेक्ट कर लेते हैं और स्नेक बाइट जहां किया हो उसका डिकोक्शन बनाकर हम लोग घाव को धो देते हैं तो अच्छा कारे करता है इसके अलावा अग अगर inflammation है या arthritis की समस्षा है तो इसका हमें decoction बना कर सेवन करना चाहिए joint pain की समस्षा है तो इसके पत्र और इसके फूल का पुल्टिस बना कर घाव पर बांधनी चाहिए घाव की inflammation को कम करता है joint pain को दूर करता है इसके अंदर rheumatic pain को कम करने की arthritis के pain को कम करने की और natural analgesic का भी प्लांट कारे करता है ज़्यादा मात्रा में लेना नहीं चाहिए क्योंकि यह toxins भी इसके अंदर होते हैं क्योंकि high content of alkalide होता है जो कि highly potent होता है तो excess मात्रा में लेना हानिकारख हो सकता है प्रोमिनेंटली हम इसको external application के लिए यूज कर सकते हैं इसके फूलों को सुखा कर आप रख सकते हैं और इसके फूलों को अगर आप रात को पानी में भीगा कर सुबह इसका seven करेंगे तो internal bleeding की अगर समस्षा होती है उसको भी दूर करता है शरीर के अंदर कई बार toxins accumulate हो जाते हैं तो हिपेटो प्रोटेक्टिव मेकिनिजम के चलते हुए यह शरीर के toxins को बाहर निकाल कर लीवर remediation करते हुए और एंटिडोट का यह कारे करता है इसके अंदर यूर्स ओलिक एसिड ओलिन ओलिक एसिड और कुर्सटिन भी पाए जाते हैं जो इसको आप यूटलाइज कर सकते हैं पत्रों का पेस्ट बनाकर स्किन केर के लिए अपलाई कर सकते हैं एंटी फंगल एक्टिविटी इसके पत्रों में होती है और अगर घाव हो गया है घाव भर नहीं रहा है तो इसके एपिकल पोर्शन का डिकॉप्शन बनाकर घाव को भी दो सकते हैं मुझे इस गुनकार ये होता हैं चहरे पे मुह से हो जाते है उन रहा ऑप मुहासों की बनाकर मिह बदीश्वाशन के लिए यो को की कर दिजी है अब देखेंगे कि धिरे-देरे चेहरे के मुहा से या Pimple की समस्या आसानी से दूर हो जाती है । नेद्धरो आप इसको सहले से चंजर्वव भी कर सकते है शेजिदा से सत्रब भी कर सकते है सब्सक्राइब अच्छी कंडिशन के लगाए वस्दी पोदे अच्छी गुनवत्ता के रिजल्ट्स देते हैं और कोस्मसेटिकल इंडस्टीज में भी इस प्लांट का काफी उप्योग किया जा रहा है अक्रोस दगलोब सभी जिगे यह पाया जाता है और यह जानकर है आप को संरक्षत कीजिए सांजा कीजिए फिर मिलेंगे नई प्लांट के साथ तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद प्रणाम उसका चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब अवस्ट करें ताकि आपको नित्यप्रति एक नई प्लांट की जानकारी मिलती रहें प्रणाम